नमस्कार, मैं हूँ सत्यपाल और आप देख रहे हैं CWB Hindi News. मौसम अपडेट, Haryana और दिल्ली में आगे ऐसे रहेगा मौसम का मिजाज, आईएमडी ने दिया ये अपडेट। वर्तमान में मानसून केरल में प्रवेश कर गया है। इस वर्ष मानसून का आगमन औसत से तीन दिन पहले हुआ है। भारतीय मौसम विभाग के अनुसार अगले आने वाले दिनों में संपूर्ण उत्तरी मैदानी राज्यों, विशेषकर Haryana व एनसीआर दिल्ली में मौसम साफ और शुष्क बना रहने वाला है। Haryana व एनसीआर दिल्ली में आगामी चार से पाँच दिन मौसम मुख्यतः शुष्क बना रहेगा। हालाँकि बीच बीच में कमजोर वेस्टर्न डिस्टर्बेंस सक्रिय होने से आंशिक बादलवाई देखने को मिल सकती है, परंतु बारिश नहीं होगी। Haryana व एनसीआर दिल्ली में आगामी तीन दिन तेज धूल भरी हवाएँ चलने की भी संभावना व्यक्त की जा रही है। पूरे देश में दक्षिण पश्चिम मानसून मौसमी जून से सितंबर वर्षा सामान्य होने की संभावना जताई गई है। विद्यार्थियों के लिए खुशखबरी, एक्टिवेटेड सिम के साथ जल्द मिलेंगे टैबलेट। स्कूलों में एक्टिवेटेड सिम के साथ टैबलेट बांटने में हो रही देरी को लेकर सेकेंडरी शिक्षा विभाग के महानिदेशक डॉक्टर जे गणेशन की जियो और एयरटेल कंपनी के अधिकारियों के साथ विशेष बैठक हुई, जिसमें शिक्षा विभाग के अधिकारी भी शामिल रहे। मीटिंग में एक्टिवेटेड सिम वितरण में देरी पर नाराजगी जाहिर करते हुए महानिदेशक डॉक्टर जे गणेशन ने जियो और एयरटेल के अधिकारियों को जल्द से जल्द सभी सिम एक्टिवेट करने के निर्देश जारी किए हैं। बैठक में शिक्षा विभाग के अधिकारियों की ओर से जानकारी दी गई कि उसके मुताबिक अब तक दस जिलों के एक लाख से ज्यादा सिम का डेटा एक्टिवेशन के लिए तैयार है, जबकि बाकी जिलों के लिए डेटा वेरीफाई करने का कार्य लगातार जारी है। उन्होंने कहा कि दोनों कंपनी के अधिकारी दो जून से स्कूलों में कैंप लगाकर एक्टिवेटेड सिम के साथ टैबलेट बांटना शुरू करें और अगले पंद्रह दिनों में सभी शिक्षकों और छात्रों को एक्टिवेटेड सिम के साथ टैबलेट देना सुनिश्चित करें। शुरुआती तौर पर जियो और एयरटेल पांच जिलों, मुख्य रूप से कैथल, पंचकुला, महेंद्रगढ़, रेवाड़ी और यमुनानगर में एक्टिवेटेड सिम के साथ टैबलेट देगी। इसके बाद जैसे जैसे सिम एक्टिवेट होते रहेंगे, उनको टैबलेट में डालकर शिक्षकों और छात्रों को देने का कार्य पूरा किया जाएगा। भूपेंद्र हुड्डा के शासनकाल में हुई पुलिस इंस्पेक्टर भर्ती की ओएमआर शीट मिली गायब, हाईकोर्ट ने मांगा जवाब। Haryana कर्मचारी चयन आयोग द्वारा 2009 में भूपेंद्र सिंह हुड्डा के शासन के दौरान हुई पुलिस इंस्पेक्टर की भर्ती प्रक्रिया में दो ओएमआर शीट गायब मिली है। मंगलवार को कर्मचारी चयन आयोग ने पंजाब एंड हरियाणा हाईकोर्ट को बताया कि इस बाबत पुलिस में शिकायत दी गई थी। इस पर हाईकोर्ट ने पंचकुला पुलिस, जहां एचएसएससी आयोग ने इस बारे में शिकायत दी थी, वहां के जाँच अधिकारी को इस बाबत जवाब देने का आदेश दिया है। हाईकोर्ट ने पिछली सुनवाई पर आयोग को इस भर्ती की 15 फरवरी 2009 को परीक्षा देने वाले सभी उम्मीदवारों की उपस्थिति शीट व ओएमआर की फोटोकॉपी कोर्ट करने का आदेश दिया था। इसी के साथ कोर्ट ने इस मामले की सुनवाई जुलाई महीने तक स्थगित कर दी है। उपस्थिति शीट व ओएमआर शीट देखने के बाद कोर्ट इस पर निर्णय लेगा कि क्या पूरी भर्ती को रद्द किया जाए या फिर जिनके चयन में धांधली मिली है सिर्फ उन्हीं की भर्ती रद्द की जाए। इनमें से अधिकतर पुलिस इंस्पेक्टर पदोन्नत होकर वर्तमान में राज्य पुलिस में डीएसपी के पद पर कार्यरत हैं।
राज्यसभा इलेक्शन अपडेट, Haryana में निर्दलीय कार्तिकों को मिला जेजेपी का साथ, कांग्रेस के लिए संकट, जानिए क्या बन रहे हैं समीकरण। राज्यसभा में Haryana की दो सीटों के लिए अब मतदान के बाद ही कोई फैसला होगा, क्योंकि दो की बजाय तीसरा चेहरा भी मैदान में कूद गया है। भारतीय जनता पार्टी की ओर से पार्टी के वरिष्ठ नेता और पूर्व मंत्री कृष्णलाल पंवार को उम्मीदवार बनाया गया है। मंगलवार को मुख्यमंत्री सीएम मनोहर लाल और पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष ओम प्रकाश धनखड़ ने उनका नामांकन पत्र दाखिल कराया। दूसरी तरफ नेता विपक्ष और पूर्व मुख्यमंत्री भूपेंद्र सिंह हुड्डा हाईकमान की पहली पसंद अजय माकन को लेकर नामांकन कराने के लिए सभी विधायकों के साथ विधानसभा पहुंचे। अजय माकन ने अपना नामांकन पत्र दाखिल कर दिया है। Haryana में राज्यसभा की दो सीटों पर तीसरे निर्दलीय उम्मीदवार उतरने के साथ ही कांग्रेस हाईकमान द्वारा भेजे गए दूत और दिग्गज नेता अजय माकन का खेल बिगड़ता हुआ नजर आ रहा है। आपको बता दें कि पूर्व मंत्री Haryana विनोद शर्मा के पुत्र कार्तिकेय शर्मा ने बदलते घटनाक्रम में नामांकन के अंतिम दिन और अंतिम चरण में आधा घंटा पहले अपना नामांकन दाखिल किया है। खास बात यह है कि भाजपा गठबंधन के साथ ही जननायक जनता पार्टी की ओर से कार्तिकेय को समर्थन का ऐलान कर दिया गया है। इतना ही नहीं, भारतीय जनता पार्टी की ओर से भी निर्दलीय उम्मीदवार को सपोर्ट करने की विधिवत घोषणा कर दी गई है। भारतीय जनता पार्टी के प्रथम प्रत्याशी कृष्ण कुमार को जिताने के बाद जो भी अतिरिक्त वर्क होंगे वह कार्तिकेय शर्मा को जाएंगे। कुल मिलाकर हाईकमान के सहारे अपनी नैया पार लगाने की उम्मीद लिए बैठे माकन को राज्यसभा के इस चुनाव में झटका लगने की संभावना ज्यादा है। आपको यहाँ पर यह भी बताते चलें कि कांग्रेस के दिग्गज नेता और Haryana की माटी से संबंध रखने वाले रणदीप सिंह सुरजेवाला भीतरघात और सारे हालात देखकर राजस्थान में जाकर चुनाव लड़ रहे हैं। Haryana में सिंबल पर निकाय चुनाव नहीं लड़ेगी कांग्रेस, बताया ये कारण। Haryana के आगामी शहरी स्थानीय निकायों 18 नगर परिषद और 28 नगर पालिकाओं के चुनाव कांग्रेस पार्टी चुनाव चिन्ह पर नहीं लड़ेगी। मंगलवार को चंडीगढ़ में पार्टी की एक अहम बैठक में यह निर्णय लिया गया। Haryana प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष उदय भान ने बताया कि निकाय चुनाव को लेकर चंडीगढ़ में बैठक का आयोजन किया गया, जिसमें Haryana में पार्टी मामलों के प्रभारी विवेक बंसल, कांग्रेस विधायक दल के नेता और पूर्व मुख्यमंत्री चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा, सांसद व कांग्रेस कार्य समिति के विशेष आमंत्रित सदस्य चौधरी दीपेंद्र सिंह हुड्डा, प्रदेश कांग्रेस कार्यवाहक अध्यक्ष जितेंद्र कुमार भारद्वाज व चौधरी रामकिशन गुर्जर तथा विधायक किरण चौधरी सहित बैठक में जिन जिन निकायों में चुनाव होने हैं उन सभी हलकों के विधायक भी मौजूद रहे। प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष उदय भान ने बताया कि सभी से विचार विमर्श करने के बाद यह निर्णय लिया गया है कि नगर परिषद और नगर पालिकाओं के चुनाव सिंबल पर नहीं लड़े जाएंगे। उन्होंने ये भी बताया कि कांग्रेस इससे पहले भी नगर परिषद और नगर पालिका के चुनाव सिंबल पर नहीं लड़ती है और इस बार भी नहीं लड़ेगी। हालांकि नगर निगम के चुनाव पार्टी सिंबल पर लड़े जाएंगे। उनका कहना है कि नगर परिषद व नगर पालिका के चुनाव भाईचारे के होते हैं। इसी को ध्यान में रखते हुए कांग्रेस ने निकायों के ये चुनाव सिंबल पर नहीं लड़ने का ये अहम निर्णय लिया है।
वाहन चालकों के लिए एक बड़ी खबर, खत्म होने जा रहा है फास्टैग, अब इस नए सिस्टम से कटेंगे पैसे। हाईवे पर सफर करने वाले और फास्टैग का इस्तेमाल करने वालों के लिए एक जरूरी सूचना है। अगर आप भी फास्टैग का इस्तेमाल करते हैं तो हम आपको यहाँ पर बता दें कि अब फास्टैग खत्म होने जा रहा है। इसको लेकर केंद्रीय परिवहन मंत्री नितिन गडकरी खुद इसकी घोषणा कर चुके हैं। गडकरी ने टोल टैक्स वसूलने का दूसरा फार्मूला बताया है, जिसके बाद फास्टैग की अनिवार्यता पूरी तरह से खत्म हो जाएगी। गडकरी ने बताया कि इस नए सिस्टम के बाद टोल टैक्स ज्यादा भरने वाली समस्या पूरी तरह से खत्म हो जाएगी। उसके बाद आप जितना हाईवे पर चले हैं उतना ही टैक्स देंगे, यानी आपके अकाउंट से उतना ही कटेगा। केंद्रीय मंत्री ने दावा किया कि बहुत जल्द जीपीएस इनेबल्ड सिस्टम पूरे देश के हाईवेज पर लागू किया जाएगा। जल्द आ रही नई टेक्नोलॉजी के अनुसार जैसे ही हाईवे या एक्सप्रेस वे पर गाड़ी चलनी शुरू होगी, उसके टोल का मीटर ऑन हो जाएगा। अपना सफर खत्म करने के बाद गाड़ी जैसे ही हाईवे से स्लिप रोड पर या फिर सामान्य सड़क पर उतरेगी, उसके बाद तय दूरी के हिसाब से नेविगेशन सिस्टम आपके अकाउंट से पैसे काट लेगा। ये नया सिस्टम भी फास्टैग की तरह ही काम करेगा, लेकिन रुपया उतने ही काटेगा जितना आप सफर करेंगे। विदेशों में भी किलोमीटर के अनुसार टोल वसूली का सिस्टम पूरी तरह से कामयाब हो रहा है। इंडिया में भी उसी तर्ज पर इसे लागू किया जा रहा है। कॉलेज के रिटायर्ड प्रिंसिपलों को री एम्प्लॉयमेंट देने के आदेश पर हाईकोर्ट ने लगाई रोक। Haryana सरकार द्वारा राज्य के सरकारी कॉलेजों के रिटायर्ड प्रिंसिपलों को री एम्प्लॉयमेंट देकर प्रिंसिपलों के रिक्त स्थानों पर नियुक्त किए जाने के आदेशों पर हाईकोर्ट ने रोक लगाते हुए Haryana सरकार को तेरह जुलाई के लिए नोटिस जारी कर जवाब मांग लिया है। दायर याचिका में याचिकाकर्ताओं ने हाईकोर्ट को बताया कि वह सरकारी कॉलेजों में कार्यरत हैं और इस वरिष्ठता के आधार पर उन्हें कॉलेजों के प्रिंसिपलों के पद पर प्रमोशन दी जानी चाहिए थी। राज्य में इस समय एक सौ तिहत्तर सरकारी कॉलेज हैं और इनमें से पच्चीस प्रतिशत में प्रिंसिपल के पद पर सीधे नियुक्ति की जाती है और बाकी के पिचहत्तर प्रतिशत पदों पर प्रमोशन के जरिए नियुक्तियां दी जाती हैं। इन पदों पर सरकार ने रिटायर्ड प्रिंसिपलों को री एम्प्लॉयमेंट से नियुक्तियां करनी शुरू कर दी है। इस तरह याचिकाकर्ताओं से प्रमोशन का अधिकार छीना जा रहा है। हाईकोर्ट ने याचिका पर Haryana सरकार को नोटिस जारी कर जवाब मांग लिया है और साथ ही रिटायर्ड प्रिंसिपलों को री एम्प्लॉयमेंट दे नियुक्त किए जाने पर रोक लगा दी है। निकाय चुनाव में इनेलो को धांधली होने का डर, अभय चौटाला ने की यह मांग। इनेलो के प्रधान महासचिव एवं ऐलनाबाद के विधायक अभय सिंह चौटाला ने प्रदेश में 19 जून को होने वाले निकाय चुनाव में राज्य निर्वाचन आयोग द्वारा मतदान के दौरान वीवीपैट का इस्तेमाल नहीं करने के निर्णय पर सख्त ऐतराज जताया है। उन्होंने कहा है कि राज्य निर्वाचन आयोग को 2013 के सुप्रीम कोर्ट के निर्णय को मानना चाहिए, जिसमें चुनाव आयोग को ईवीएम के साथ वीवीपैट की व्यवस्था लागू करने के निर्देश दिए थे। प्रदेश की भाजपा सरकार ने सुप्रीम कोर्ट के आदेशों के बावजूद ईवीएम के साथ वीवीपैट व्यवस्था लागू करने के कोई प्रावधान नहीं किए हैं। इनेलो नेता ने निकाय चुनाव में वीवीपैट के इस्तेमाल करने की मांग करते हुए कहा कि इससे धांधली नहीं होगी और पारदर्शिता बनी रहेगी। निकाय चुनाव में ईवीएम के साथ वीवीपैट का इस्तेमाल न करने का मतलब साफ है कि भाजपा सरकार चुनाव जीतने के लिए बड़े पैमाने पर धांधली करना चाहती है।
Haryana कांग्रेस में दर्द बढ़ा, कैप्टन अजय यादव बोले राज्यसभा चुनाव में टिकट का हक शैलजा का बनता था। राज्यसभा के नामों की घोषणा के बाद अब कांग्रेस में कलह बढ़ती हुई दिखाई दे रही है। कांग्रेस ओबीसी सेल के राष्ट्रीय अध्यक्ष कैप्टन अजय सिंह यादव का मानना है कि 10 राज्यों में हो रहे राज्यसभा चुनाव में किसी एक राज्य से टिकट का हक कुमारी शैलजा का भी बनता था। कैप्टन ने कहा कि उन्होंने न तो अजय माकन की Haryana से दावेदारी पर कोई सवाल उठाया है और न ही वह उनका विरोध कर रहे हैं। उनके बेटे यानी रेवाड़ी के विधायक चिरंजीवी राव अजय माकन के पक्ष में मतदान करेंगे। इसमें किसी को कोई संदेह नहीं होना चाहिए। एक सवाल के जवाब में कैप्टन अजय सिंह यादव ने कहा कि वे कांग्रेस के सच्चे सिपाही हैं। उनके पूर्व सीएम चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा के साथ विचारों की लड़ाई रही है। राजनीति में मतभेद होना स्वाभाविक है। पार्टी हाईकमान ने उन्हें आगे किया है तो सोनिया गांधी के निर्देशानुसार वह हुड्डा के साथ खड़े हुए हैं। उन्होंने कहा कि प्रदेश में कांग्रेस पार्टी एकजुट होकर भाजपा को सत्ता से बाहर करने की दिशा में आगे बढ़ रही है। आने वाले समय में प्रदेश में कांग्रेस की सरकार बनना तय है। कलाकारों के लिए Haryana सरकार की नई पहल, जानिए कैसे करें आवेदन। प्रदेश के कलाकारों के जीवन को संवारने के लिए Haryana की मनोहर लाल खट्टर सरकार ने एक बड़ा कदम उठाया है। Haryana सरकार ने एक नई पहल करते हुए कलाकार पंजीकरण पोर्टल की शुरुआत की है। कलाकार इसमें स्वयं पंजीकरण कर सकते हैं। पंजीकरण की तिथि एक जून से इकतीस जुलाई दो हज़ार बाईस तक के लिए तय की गई है। इसके ज़रिए कलाकारों को आजीविका का मौका मिलेगा, साथ ही उनकी कला को नई पहचान मिलेगी। इस बारे में कला एवं सांस्कृतिक कार्य विभाग ने जानकारी देते हुए कहा कि कलाकार खुद ही कलाकार पंजीकरण पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। कलाकारों को केवल एक बार यह पंजीकरण करना होगा। एक जून से 31 जुलाई तक कलाकार इस पोर्टल पर पंजीकरण करा सकते हैं। पेंशन योजना सीनियर सिटीजन को मिलेंगे एक लाख ग्यारह हजार रुपए। सरकार ने शुरू की धमाकेदार पेंशन स्कीम। सीनियर सिटीजन के लिए जरूरी खबर है। साठ वर्ष के ऊपर के लोगों के लिए सरकार ने पीएम वय वंदना योजना की शुरुआत की है। इसके तहत आप सालाना एक लाख ग्यारह हजार रुपए तक पेंशन पा सकते हैं। प्रधानमंत्री वय वंदना योजना बुजुर्गों को उनके जीवन के महत्वपूर्ण पड़ाव पर आर्थिक रूप से आत्मनिर्भर बनाने के लिए शुरू की गई है। इस योजना से जुड़ने के लिए कम से कम उम्र की बात करें तो साठ साल या इससे अधिक होनी चाहिए। इसके तहत अधिकतम उम्र की सीमा तय नहीं की गई है। इस योजना में एक व्यक्ति अधिकतम 15 लाख रुपए तक निवेश कर सकता है। इस स्कीम के संचालन की ज़िम्मेदारी जीवन बीमा निगम यानी एलआईसी को सौंपी गई है। इस योजना में पेंशन के लिए आपको एकमुश्त राशि निवेश करनी होती है और फिर आप मासिक, त्रैमासिक, अर्धवार्षिक या फिर वार्षिक पेंशन का विकल्प चुन सकते हैं। इस स्कीम के तहत आपको एक हजार रुपए प्रति महीने की पेंशन के लिए आपको एक लाख बासठ हजार एक सौ बासठ रुपए निवेश करना होता है। पीएम वीवीवाई यानी प्रधानमंत्री वय वंदना योजना स्कीम की विस्तृत जानकारी के लिए आप जीरो बाईस छह सौ अठहत्तर उन्नीस अट्ठाईस एक या जीरो बाईस छह सौ अठहत्तर उन्नीस उनतीस जीरो डायल कर सकते हैं। इसके अलावा आप टोल फ्री नंबर अठारह सौ दो सौ सताईस सात सौ सत्रह पर भी डायल कर सकते हैं। इस योजना को सर्विस टैक्स और जीएसटी से छूट दी गई है और सबसे खास बात कि किसी भी गंभीर बीमारी या जीवन साथी के इलाज के लिए समय से पहले आप इस पैसे को निकाल भी सकते हैं। प्रधानमंत्री वय वंदना योजना में निवेश के लिए आपके पास पैन कार्ड की कॉपी, एड्रेस प्रूफ की कॉपी और बैंक पासबुक के पहले पेज की कॉपी होना अनिवार्य है। इस योजना में आपके लिए लोन सुविधा भी है। इसमें आप पॉलिसी के तीन सालों के बाद पीएम वीवीवाई पर लोन ले सकते हैं। अधिकतम लोन की रकम परचेज प्राइस का पिचहत्तर फ़ीसदी से ज़्यादा नहीं हो सकती है। पीएम किसान अपडेट, किसानों के लिए बड़ी खुशखबरी, पीएम मोदी ने जारी की पीएम किसान योजना की ग्यारहवीं किस्त। पीएम किसान के लाभार्थियों के लिए एक बड़ी खुशखबरी है। पीएम मोदी ने 31 मई 2022 यानी कल प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना की ग्यारहवीं किस्त जारी कर दी है। इसके तहत लगभग 10 करोड़ किसानों के खाते में इक्कीस हज़ार करोड़ रुपए भेजे गए हैं। दरअसल केंद्र सरकार अपने आठ साल पूरे होने के मौके पर हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला में राष्ट्रीय स्तर पर गरीब कल्याण सम्मेलन आयोजित किया। इस मौके पर पीएम मोदी भी शिमला पहुँचे। यहीं से प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किसान सम्मान निधि योजना की ग्यारहवीं किस्त जारी की। मूसेवाला पंच तत्व में विलीन, पिता ने पगड़ी उतारकर लोगों को शुक्रिया कहा, आखिरी सफ़र में उमड़ी प्रशंसकों की भीड़। मशहूर पंजाबी सिंगर सिद्धू मूसेवाला पंच तत्व में विलीन हो गए हैं। मानसा ज़िले के मूसा गाँव स्थित उनके खेत में ही उन्हें मुखाग्नि दी गई। मूसेवाला की अंतिम यात्रा में उनके प्रशंसकों की भारी भीड़ जुटी, जो उनकी एक आखिरी झलक देखना चाहती थी। मूसेवाला के पिता बलकौर सिंह और माँ चरण कौर ने अपने स्टार सिंगर बेटे को विदाई देने पहुँचे सैकड़ों प्रशंसकों का हाथ जोड़कर धन्यवाद किया। पिता ने अपनी पगड़ी उतारकर प्रशंसकों को शुक्रिया किया। मूसेवाला की शव यात्रा और अंतिम संस्कार वाली जगह पर पंजाब सरकार मुर्दाबाद के नारे लगे। उनके प्रशंसकों ने उनकी सिक्योरिटी हटाए जाने और इसकी जानकारी सार्वजनिक किए जाने के चलते सरकार के प्रति नाराज़गी ज़ाहिर की। इससे पहले मूसेवाला की माँ ने अंतिम यात्रा के लिए आखिरी बार बेटे के बाल संवारे। पिता ने पगड़ी पहनाई, मूसेवाला के सिर पर सेहरा सजाया गया। सिद्धू मूसेवाला का आगामी ग्यारह जून को उनतीसवां बर्थडे था और जून में ही उनकी शादी होनी थी। ताबूत में लिटाए गए बेटे को माँ पिता एक टक निहारते रहे। यह देखकर वहाँ मौजूद लोगों की आँखें भर आई। मूसेवाला की अंतिम यात्रा उनके फेवरेट उनसठ ग्यारह एच एम टी ट्रैक्टर पर निकाली गई। बता दें कि मूसेवाला ने अपने कई पंजाबी गीतों में इस ट्रैक्टर का ज़िक्र किया है। इसे मॉडिफाई करवाकर भी उन्होंने घर में ही रखा हुआ था। बता दें कि मूसेवाला का रविवार शाम जवाहर के में गोलियाँ मारकर हत्या कर दी गई थी। पोस्टमार्टम में उनके शरीर पर गोलियों के चौबीस निशान मिले। उनका सिर, पैर, छाती और पेट गोलियों से छलनी हो गया। मूसेवाला के बाएँ फेफड़े और लीवर में भी गोली लगी। मूसेवाला हत्याकांड की जाँच अब हाईकोर्ट के सिटिंग जज करेंगे। पंजाब के गृह सचिव अनुराग वर्मा ने पंजाब एंड हरियाणा हाईकोर्ट के रजिस्ट्रार को पत्र लिख दिया है। मूसेवाला के पिता बलकौर सिंह ने यह मांग की थी। सिक्योरिटी कटौती लीक पर हाईकोर्ट ने पंजाब सरकार से जवाब मांगा है। शेयर मार्केट में गिरावट, सेंसेक्स तीन सौ उनसठ पॉइंट टूटकर पचपन हज़ार पाँच सौ छियासठ पर बंद तो वहीं निफ्टी सोलह हज़ार पाँच सौ चौरासी पर। मेटल और रियल्टी शेयर्स में दिखाई दी तेज़ी। सेंसेक्स और निफ्टी हफ़्ते के दूसरे कारोबारी दिन यानी मंगलवार को गिरावट के साथ बंद हुए। सेंसेक्स तीन सौ उनसठ दशमलव तीन तीन पॉइंट की गिरावट के साथ पचपन हजार पाँच सौ छियासठ दशमलव चार एक पर, तो वहीं निफ्टी छिहत्तर दशमलव आठ पाँच पॉइंट की गिरावट के साथ सोलह हजार पाँच सौ चौरासी दशमलव पाँच पाँच पर बंद हुआ। सेंसेक्स में NTPC, Mahindra, power grid, tech Mahindra और टाइटन में सबसे ज्यादा बढ़त दिखाई दी। महिंद्रा एंड महिंद्रा के शेयरों में जबरदस्त तेजी रही। कंपनी के शेयर ने तीन दशमलव पाँच पाँच परसेंट की तेजी के साथ एक हजार तैंतीस दशमलव तीन शून्य रुपए पर ट्रेड किया। दरअसल कंपनी के शेयरों में तेजी के पीछे शानदार तिमाही नतीजे रहे हैं। पीएम जेजेबीवाई और पीएम एसबीवाई की दरें बढ़ाई। आज से 12 और 330 रुपए वाले सरकारी बीमा महंगे हुए, चुकाना होगा ज्यादा प्रीमियम। केंद्र सरकार ने मंगलवार को प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना यानी पीएम जेजेबीवाई और प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना यानी पीएम एसबीवाई का प्रीमियम बढ़ा दिया है। ये दोनों योजनाएं बैंकों के खाता धारकों को दी जाती है। प्रीमियम की राशि भी खाते में से ही काटी जाती है। प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना के प्रीमियम दर को बढ़ाकर एक रुपये पच्चीस पैसे प्रतिदिन कर दिया गया है, जिससे यह सालाना तीन सौ तीस रुपए से बढ़कर चार सौ छत्तीस रुपए हो गई है। केंद्र सरकार के मुताबिक प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना के लिए वार्षिक प्रीमियम बारह रुपए से बढ़ाकर बीस रुपए कर दिया गया है। ये नई प्रीमियम दरें एक जून 2022 से लागू हो जाएंगी। प्रधानमंत्री जीवन ज्योति बीमा योजना की शुरुआत 9 मई 2015 को की गई थी। यह एक साल का लाइफ इंश्योरेंस प्लान है। इसे हर साल रिन्यू कराना पड़ता है। इस योजना को खरीदने पर व्यक्ति की मृत्यु होने के बाद उसके परिवार के सदस्य को दो लाख रुपए दिए जाते हैं। प्रधानमंत्री सुरक्षा बीमा योजना भी एक सरकारी बीमा योजना है। इसके जरिए अगर किसी व्यक्ति की दुर्घटना में मृत्यु हो जाती है या वह दिव्यांग हो जाता है तो उसके परिवार को दो लाख रुपए का इंश्योरेंस कवर मिलता है। इसके अलावा आंशिक रूप से दिव्यांग होने पर भी बीमा धारक को एक लाख रुपए की आर्थिक मदद सरकार द्वारा दी जाती है। इन दोनों योजनाओं में प्रीमियम पॉलिसी खरीदने वाले व्यक्ति के खाते से ऑटो डेबिट सिस्टम के जरिए खुद ब खुद पैसा कट जाता है। आज खबरों में बस इतना ही। देखते रहिए CWB Hindi news. नमस्कार।